Assalamualaikum students, hope so you are all fine. Today is my first lecture on my channel और चैनल बनाने का मकसद यही है कि आप लोगों को math का नॉलेज इतने सिंपल और इजी वे से डिलीवर करूं कि वो आपको इजीली समझ आए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो विदाउट एनी डिले आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। क्लास नाइन्थ की math की exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर वन है, find the order of following matrices. तो हमारे पास एक मैट्रिक्स ए गिवन है, तो इसका ऑर्डर बताने के लिए सबसे पहले आपको इसकी रोज़ और कॉलम्स के बारे में पता होना चाहिए। तो एक मैट्रिक्स के अंदर हॉरिजॉन्टल लाइन, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल फॉर्म में जो वैल्यू लिखी होती है वो रोज़ होती हैं, और जो वर्टिकल फॉर्म, जैसे let's suppose मेरे पास ये कोई मैट्रिक्स है, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल फॉर्म में जो वैल्यूज़ हैं ये रोज़ है, और अगर वर्टिकल फॉर्म में ये जो वैल्यूज़ लिखी होंगी ये इसकी कॉलम्स कहलाएंगे। तो रोज़ क्या कितनी है, एक ये रो है, एक ये रो है, तो कितनी है, दो रोज़। तो हम लिखेंगे number of rows in matrix A is equal to, let's suppose ये नंबर ऑफ रोज़ एम के इक्वल है, हमने उससे सपोज किया हुआ है, तो एम के इक्वल है। अब कितनी रोज़ हैं इस मैट्रिक्स के अंदर, एक, दो, तो हम यहाँ लिख देंगे टू। सेम यहाँ पे अब नेक्स्ट है number of columns in matrix A, let's suppose वो एन के इक्वल हमने लिखा हुआ है इसको, तो कॉलम्स कितने हैं क्या, तो एक वर्टिकल फॉर्म में ये वैल्यू है, एक ये वैल्यू है, तो कितने कॉलम्स हो जाएंगे हमारे पास, टू। तो आप यहाँ पे लिख देंगे एन की value two. Order of matrix A, इसका फार्मूला है ऑर्डर फाइंड करने का, M by N. M actually क्या है, नंबर ऑफ रोज़, तो एम की जगह हम इसकी वैल्यू लिख देते हैं two by as it is, और एन की वैल्यू भी क्या है, टू। ये एक्चुअली क्या है, नंबर ऑफ कॉलम्स, तो ये इसका आंसर आ गया। तो ये भी एज it is है, दो ही रोज़ हैं और दो ही कॉलम्स, तो इसका भी आंसर टू बाय टू होगा। पार्ट नंबर थ्री है इसका। तो अब ये मैट्रिक्स सी है हमारे पास, तो इसकी नंबर ऑफ रोज़ कितनी है आप देख सकते हैं। हॉरिजॉन्टल फॉर्म में हमारे पास एक ही लाइन है, देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन एक ही है ना, तो it's mean number of rows हमारे पास कितनी है, वन। तो एम की वैल्यू हम क्या लिख देंगे, वन। अब इसके नंबर ऑफ कॉलम्स बताने हैं, तो ये देखें वर्टिकल फॉर्म में एक ये लाइन है, एक ये, तो हमारे पास दो वैल्यूज़ हैं ना वर्टिकल फॉर्म में, it's mean number of columns कितने हैं, टू। तो फार्मूला एज it is है सेम, तो एम की वैल्यू वन और एन की वैल्यू टू। नेक्स्ट इसका पार्ट है, इसकी भी आप देख सकते हैं मैट्रिक्स डी हमें गिवन है, तो इसकी नंबर ऑफ़ रोज़ कितनी हो जाएंगी, एक दो तीन, तीन नंबर ऑफ़ रोज़ हैं, तो हम यहाँ एम की वैल्यू थ्री लिख देंगे। और कॉलम्स कितने हैं, वर्टिकल फॉर्म में एक ही वैल्यू, एक ही लाइन है ना, तो इट्स मीन हमारे पास कॉलम वन है, तो आंसर इसका क्या आ जाएगा, एम की वैल्यू थ्री, एन की वैल्यू वन है। इसकी नंबर ऑफ़ रोज़ कितनी है, एक दो तीन, तो यहाँ पे हमारे पास एम की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री। और इसकी वर्टिकल लाइंस कितनी है, एक दो, यानी इसके कॉलम्स कितने हैं, दो, तो एन एक्चुअली क्या है, नंबर ऑफ़ कॉलम्स, तो वो हमारे पास टू है। एम की जगह एम की वैल्यू और एन की जगह एन की value as it is. Next part है, अब आप देख सकते हैं इस मैट्रिक्स के अंदर एक ही वैल्यू है, तो इट्स मीन एक ही हॉरिजॉन्टल लाइन की फॉर्म में वैल्यू लिखी हुई है, तो वो हमारे पास वन हो जाएगी फिर नंबर ऑफ़ रोज़। और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ही लाइन है, यानी एक ही वर्टिकल फॉर्म में वैल्यू है, तो इट्स मीन कॉलम भी क्या हो जाएंगे, वन, नंबर ऑफ़ कॉलम भी वन होंगे। तो एम की वैल्यू भी वन और एन की वैल्यू भी वन। नेक्स्ट आप देख सकते हैं इस पार्ट में एक दो तीन, तीन रोज़ हैं, तो एम की वैल्यू थ्री और कॉलम्स कितने हैं, एक दो तीन, तीन कॉलम्स हैं, तो एन की वैल्यू भी थ्री, तो क्या आ जाएगा इसका answer, three by three. Last part में आप देखें एक दो, दो रोज़ हैं, तो एम की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू, और कॉलम्स कितने हैं, एक दो तीन, तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, टू बाई थ्री। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।